तो दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे channel नोटबोर्ड में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम class 12 political science का जो syllabus है वो कवर करने वाले हैं। मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम का आपको बताते चलूँगा कि मिड टर्म में कौन से लेसन आ रहे हैं, ठीक है, कौन सी बुक से कितने chapter आ रहे हैं, फिर मिड टर्म के बाद आपको कौन से लेसन पढ़ने हैं और जो पूरा आपका बोर्ड का syllabus है वो क्या होने वाला है। तो ज़रूर दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये जो syllabus मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये mid term exam का syllabus है। आपकी दो बुक है दोस्तों पोल साइंस की। पहली जो बुक है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, हिंदी में क्या नाम है इसका, समकालीन विश्व राजनीति। ठीक है दोस्तों, इस लेसन में से कौन कौन से, इस बुक में से कौन कौन से लेसन आपको पढ़ने हैं। तो पहला जो लेसन है द एंड ऑफ बाइपोलैरिटी, यानी दो ध्रुवीयता का अंत। टॉपिक्स आप यहाँ देख लीजिए, ठीक है। फिर दोस्तों अगला जो लेसन है कंटेम्प्रेरी सेंटर्स ऑफ पावर, यानी सत्ता के समकालीन केंद्र। तीसरा जो लेसन है दोस्तों कंटेम्प्रेरी साउथ एशिया, समकालीन दक्षिण एशिया, ठीक है दोस्तों। फोर्थ है दोस्तों इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन। फिफ्थ है दोस्तों security in the contemporary world, यानी समकालीन विश्व में सुरक्षा। सिक्स जो लेसन आ रहा है इस बुक से इन्वायरमेंट एंड नेचुरल रिसोर्सेज, पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन। सेवेंथ है जो है दोस्तों ग्लोबलाइजेशन, यानी कि वैश्वीकरण। तो आपकी जो पहली वाली बुक में बुक है उसमें से ये लेसन आपको मिड टर्म में पढ़ने हैं। फिर आपकी जो दूसरी बुक है दोस्तों politics in India since independence, यानी स्वतंत्र भारत में राजनीति। इसमें कौन कौन से आपको लेसन पढ़ने हैं, दो ही लेसन पढ़ने हैं दोस्तों आपको मिड टर्म में। पहला है चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग, यानी जो राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां हैं। सेकंड है दोस्तों era of one party dominance, ठीक है, जो वन पार्टी डोमिनेंस है उसका एरा क्या है, ठीक है, इसका हिंदी में क्या है, एक दलीय प्रभुत्व का युग। ये आपका दोस्तों ये जो मैं syllabus अभी बताया ये आपको पंद्रह सितंबर तक कंप्लीट करना है। उसके बाद दोस्तों आपका mid term exam होगा, उसमें इतने ही chapter आएंगे जो ऊपर के मैंने बताए, ऊपर के टोटल जो नौ chapter हैं, ठीक है दोस्तों। जब आपका mid term exam खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको दोस्तों इसी बुक में से स्वतंत्र भारत में राजनीति ये वाली जो बुक है इसी में से आपको दोस्तों lesson number three politics of planned development, यानी नियोजित विकास की रणनीति। Lesson number four India's external relation, यानी भारत के जो विदेशी संबंध हैं। फिफ्थ है दोस्तों challenges to and restoration of the Congress system, ठीक है, कांग्रेस प्रणाली की जो चुनौती है और जो पुनर्स्थापना है ये आपको पढ़ना है। सिक्स्थ लेसन है दोस्तों the crisis of democratic order, ठीक है, लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट। सातवां है दोस्तों रीजनल एस्पिरेशंस, यानी क्षेत्रीय आकांक्षाएं। आठवां है दोस्तों recent developments in Indian politics, यानी भारतीय राजनीति में जो नए बदलाव है, ठीक है दोस्तों। ये जो अभी मैंने आपको लेसन बताए, ये जो आपको दोस्तों छः लेसन बताए मैंने सेकंड वाली बुक के, ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है, ठीक है। और ये जो पूरा syllabus है दोस्तों मिड टर्म के पहले का और बाद का, ये पंद्रह दिसंबर तक आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद आपका प्री बोर्ड और board exam होगा, उसमें कंप्लीट syllabus आने वाला है, ठीक है दोस्तों। ये पूरा syllabus था।